नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि acp का आवेदन ऑनलाइन shaladarpan के माध्यम से किस प्रकार से किया जाता है और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट हमको पीडीएफ बनाकर अपलोड करने होते हैं। ऑब्जेक्शन लगे इससे अच्छा है कि हम चीज़ों को समझें, उसके बाद में ही हम आवेदन करें। तो आइए इस वीडियो में हम स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ों को समझते हैं और acp का आवेदन लाइव करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हमें हमारे जो भी डॉक्यूमेंट होंगे उन सबको हमें पीडीएफ बना लेनी है और साथ में जो दो एमबी उसकी साइज़ है उससे कम ही रहनी चाहिए और जहाँ जहाँ भी हमारा लिस्ट में नाम आता है वहाँ पर टिक मार्क होने चाहिए। वो सारी चीज़ें मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। acp आवेदन के लिए हमें shaladarpan के स्टाफ लॉगिन के ऊपर लॉगिन कर लेना है। इसके बाद में जो थ्री लाइन्स होती हैं इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में वो एक फॉर्म का ऑप्शन आता है, तो फॉर्म के ऑप्शन के ऊपर हमको क्लिक कर लेना है। फॉर्म्स में डिपार्टमेंटल सर्विसेज और डिपार्टमेंटल सर्विसेज के बाद में हमें जैसे ही फॉर्म के ऊपर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से हमारे सामने जो चार ऑप्शन हैं वो खुल जाते हैं। तो अभी के लिए हमें acp के लिए अप्लाई करना है, तो apply for acp click here, तो यहाँ पर हमको क्लिक कर देना है। नीचे चलते हैं, बेसिक सी चीज़ें आती हैं जो हमको चेक कर लेनी है और प्रपत्र दस में जो डिटेल्स हैं वही वहीं से ली गई हैं, तो अगर कोई त्रुटि नज़र आती है तो आपको प्रपत्र दस में सुधार कर लेना है। आगे नोट दे रखा है, यदि कोई दस्तावेज है तीन पृष्ठ से ज़्यादा है तो आप पहला पृष्ठ जिस पृष्ठ में आपका नाम है और अंतिम पृष्ठ जहाँ पर सिग्नेचर हो रखे हैं उन तीनों को ही आपको पीडीएफ में ले लेना है। यदि आपके पहले पृष्ठ में नाम है तो पहला और आखिरी भी पर्याप्त रहेगा। बेसिक जानकारी इसमें फर्स्ट में पहले दे रखा है और acp रिवीजन तो दो हज़ार बारह वाले जो साथी हैं उनके लिए नो ही रहने वाला है। मूल पद जिससे acp की गणना की जानी है वो आपका मूल पद आ जाएगा। यदि कार्मिक मॉडल स्कूल का है तो पूर्व विद्यालय का एनआईसी कोड भरे, अन्यथा लागू नहीं। तो यहाँ पर पहले से जीरो है, इसको ऐसे ही छोड़ देना है। यदि कोई कार्मिक मॉडल स्कूल में कार्यरत है तो उससे पहले का जो विद्यालय है उसके एनआईसी कोड यहाँ पर भरने हैं, तो इसको खाली छोड़ देते हैं। कार्यग्रहण नोशनल तिथि, जो कार्यग्रहण की तिथि है वो या फिर नोशनल तिथि, अगर नोशनल लाभ मिला है तो आप यहाँ पर अपनी नोशनल तिथि ही आपको भरनी है। नियुक्ति आदेश अपलोड, तो यहाँ पर आपके जो नियुक्ति आदेश हैं जो शुरुआत में आपको मिले थे वो आपको यहाँ पर अपलोड कर देने हैं। यदि आपको नोशनल लाभ मिला है तो आप नोशनल भी उसी पीडीएफ में अटैच करके यहाँ पर अपलोड आपको कर देना है। तो व्यू अटैचमेंट के द्वारा हम यहाँ पर देख लेते हैं कि किस प्रकार से। तो आप देख पा रहे होंगे कि जो पंचायत समिति के आदेश हैं वो तीन पेज में ले रखा है और जो कार्यग्रहण की सूचना है वो भी मैंने इसमें साथ में अटैच कर दी है।
अब समय आता है बिफोर नून आफ्टरनून, तो आपने जो भी ज्वाइनिंग किया है दोपहर से पहले किया है तो बिफोर नून आ जाएगा, दोपहर के बाद में किया है तो आफ्टरनून आ जाएगा। आगे दे रखा है कि यदि प्रथम नियुक्ति जिला परिषद पंचायत समिति के माध्यम से तृतीय श्रेणी अध्यापक के पद पर हुई हो तो जिला स्थापना समिति द्वारा जारी चयन आदेश की प्रति भी अपलोड करें। तो सबसे पहले हमें स्थायीकरण तिथि यहाँ पर कैलेंडर के माध्यम से भर देनी है। स्थायीकरण तिथि भरने के बाद में यहाँ पर स्थायीकरण आदेश अपलोड, जो हमारे स्थायीकरण आदेश हैं उसको अपलोड करना है। और इसमें दे रखा है यदि जिला परिषद के और के माध्यम से हुई है तो वो भी अटैच करना है। तो इसमें मैंने जो जिला परिषद के जो आदेश थे उसकी पीडीएफ बनाकर आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर मेरे नाम के सामने मैंने टिक भी लगा रखा है। इसी प्रकार जो स्थायीकरण आदेश है वो भी इसी फाइल में अटैच कर दिया है और नाम के सामने टिक मार्क भी कर दिया है। तो इस प्रकार से ये स्थायीकरण आदेश अपलोड हो जाते हैं। आगे आता है संवर्ग, तो इसमें तीन ऑप्शन आते हैं, मंत्रालयिक, अधीनस्थ सेवा और राज्य सेवा। तो थर्ड ग्रेड के लिए अधीनस्थ सेवा ही लागू होती है तो अधीनस्थ सेवा कर देंगे। इसके बाद में सेव या अपडेट जो भी ऑप्शन आता है वो आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है और चीज़ों को अपडेट कर देना है। तो इसमें जो डाटा सेव अपडेट सक्सेसफुली हो चुका है। अब नीचे चलते हैं। शैक्षणिक योग्यता प्रपत्र दस, दस से ली गई है, तो आप इसको एक बार मिलान कर ले, कोई त्रुटि है तो जो अपना फॉर्म टेन होता है ShalaDarpan के ऊपर उसको ठीक कर ले। प्रशैक्षणिक योग्यता बी एड एस टी सी जो भी हैं वो सारी चीज़ें आप यहाँ पर देख लें। सेवा काल में हुई पदोन्नति का विवरण, यदि आपकी पदोन्नति हुई है तो इसको नो के ऊपर क्लिक करेंगे। नो के ऊपर क्लिक करने से नीचे ऑप्शन खुल जाते हैं। इसमें आपको प्रकार, पदोन्नति पद, कार्यग्रहण परित्याग, डीपीसी, आदेश क्रमांक, आदेश दिनांक और आदेश की प्रति आपको चूज कर लेनी है। और यदि आपका प्रमोशन हुआ नहीं है तो इसके ऊपर यस करेंगे। यस करते ही नीचे के जो कॉलम है वो ऑटोमेटिकली यहाँ से हट जाते हैं। ऐसे ही पूर्व में चयनित वरिष्ठ वेतनमान का विवरण लागू नहीं, यदि ये नो पर क्लिक रहेगा तो आपको इसकी डिटेल देनी पड़ेगी, लेकिन ज़्यादातर साथियों के लिए जो 2012 वाले हैं उनको यस ही करना है, क्योंकि उनका भी जो चयनित वेतनमान है वो लागू नहीं हुआ। तो ये दोनों चीज़ें ज़्यादातर केसेज में यस ही रहने वाली हैं। पुनरीक्षित वेतनमान 2008-17 में निर्धारण का विवरण, तो इसमें आपको नो पे ही रखना है क्योंकि हमें सातवां वेतन आयोग दिया गया है। तो सबसे पहला आता है प्रकार। प्रकार में आपको फर्स्ट कर देना है क्योंकि पहला, पहला ही मिला है सेवा के बाद में। वेतन आयोग सातवां मिला है।
Pay band level dash dash, वेतनमान grade pay matrix level ten आ जाएगा इसमें, क्योंकि जब सातवां मिला था उस वक्त हमको एल टेन पर रखा गया। और वेतनमान में विकल्प की दिनांक इसमें सभी की एक एक सोलह आ जाएगी, यानी कि एक जनवरी दो हज़ार सोलह। अब आगे आता है आदेश की प्रति। तो आदेश की प्रति में आपको चूज़ फ़ाइल के ऊपर क्लिक करना है और आपकी फ़ाइल जहाँ पर भी है उसको क्लिक करके आपको अपलोड कर देनी है। यदि कोई गलती हो जाती है तो यहाँ पर डिलीट का ऑप्शन भी दे रखा है, ऊपर एडिट का ऑप्शन भी दे रखा है। तो इसमें भी हम देख लेते हैं किस प्रकार से है। तो ये जो वेतन का है ये सहायक लेखाधिकारी के आदेश हैं और इसके साथ ही मैंने जो डीडीओ कार्यालय से जो आदेश पारित हुए थे वो दोनों फाइलें इसमें अटैच मैंने कर दी हैं। आगे चलते हैं आवेदित acp का प्रकार। तो प्रकार में पहला है नौ वर्ष का, तो नौ इसमें सेलेक्ट कर लेंगे। दे दिनांक वो आपकी सबकी अलग-अलग हो सकती है। मेरे केस में ज्वाइनिंग दिनांक थी जो ग्यारह नौ बारह थी और ग्यारह नौ चौदह को स्थायीकरण हो गया। हम ये मान सकते हैं स्थायीकरण से सात साल के बाद में, तो ग्यारह नौ इक्कीस यहाँ पर मेरे केस में आ जाती है। दे वेतन आयोग, तो वेतन आयोग अभी सातवां ही चल रहा है। Pay band pay level dash dash ही रहेगा इसमें। और वेतनमान ग्रेड पे अब जो हमको आवेदन करना है वो एल ग्यारह के ऊपर करना है, तो इसमें एल ग्यारह हम चूज कर लेंगे। आगे आता है दिनांक इकतीस पाँच दो हज़ार तक जीवित बच्चों पुत्र या पुत्रों की संख्या यदि है तो आपको नाम डालना है, उनकी जन्मतिथि डालना है और इसके बाद में सेव कर देना है। मान लीजिए दो बच्चे हैं तो जैसे ही सेव करेंगे तो आपका दो नंबर का कॉलम यहाँ पर ओपन हो जाएगा, उसको भी सेव कर देना है। अगला आता है दिनांक एक छः दो हज़ार दो अथवा इसके पश्चात तक जीवित बच्चों पुत्र पुत्री की संख्या। तो आपके जो पुत्र पुत्री हैं वो नाम, डीओबी और एक्शन में यहाँ पर सेव और डिलीट का दे रखा है। गलती से हो जाता है तो आप इसको डिलीट भी कर सकते हैं। और एक जैसे ही एक को आप सेव करेंगे तो यहाँ नीचे दूसरे बच्चे के लिए कॉलम खुल जाता है। यदि लागू होता है तो दूसरे बच्चे का नाम भी आप सेव करें। इसके बाद में आता है संतान संबंधी घोषणा पत्र। तो आपको एफिडेविट बनवाना है एक, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ किस प्रकार का बनवाना है। तो इस प्रकार से एफिडेविट आ जाएगा जिसमें आपको संतान संबंधी होंगी। इसको दोनों तरफ से मैंने पीडीएफ में लिया है और इसको अपलोड कर दिया है। आगे आता है सेवा काल में कर्मचारी को सीसीए नियमों के तहत कोई शास्ति दंडादेश दिया गया है। यदि सीसीए नियम के तहत कोई दंड दिया गया है तो यहाँ पर क्लिक करेंगे। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो हमको उसका विवरण देना होगा।
और यदि नहीं किया है तो आपको नहीं के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पे भी कभी कोई विवरण नहीं मांग रहा तो छोड़ो इसको, तो इसके ऊपर हमको नहीं कर देना है। सारी चीज़ें करने के बाद में नीचे दे रखा है अपडेट का ऑप्शन, या सेव भी आ सकता है, तो अपडेट के ऊपर हमको क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे हमारा जो डाटा है वो सक्सेसफुली सेव हो चुका है। अब प्रिंट का ऑप्शन आ जाता है तो हम प्रिंट के ऊपर क्लिक कर लेते हैं और जितनी भी डिटेल्स हैं वो सारी आ जाएंगी, आपको चेक कर लेना है। यदि सारी चीज़ें सही हैं तो आपको फाइनल सबमिट जो सबमिट दे रखा है उसके ऊपर क्लिक करना होगा। तो यहाँ पर फाइनल सबमिट के ऊपर जैसे ही क्लिक करते हैं तो इसमें पूछा जाता है कि क्या आप इस प्रविष्टि को अंतिम रूप से आगे अग्रेषित करना चाहते हैं। तो इसको जैसे ही यस करेंगे, एक ओटीपी के माध्यम से हमारा जो फॉर्म है वो फाइनल सेव हो जाएगा। चूँकि ये वीडियो अभी मैं लाइव बना रहा हूँ तो एक बार मैं, मुझे इसको रीचेक करना है, तो अभी के लिए मैं नो कर देता हूँ। यदि आपको पीडीएफ में, यदि आपकी पीडीएफ दो एमबी से ज़्यादा होती है या फिर आपको पेज हटाने में जोड़ने में कोई समस्या आ रही है या फिर नाम टिक करने में कोई समस्या आ रही है, तो इस प्रकार की कोई समस्या आती है तो आप कमेंट में बता सकते हैं। मैं इसके ऊपर एक स्पेशल वीडियो बना दूंगा जिसमें आप अपनी पीडीएफ फाइल को अपनी इच्छा अनुसार कैसे भी एडजस्ट कर सकते हैं और जितने पेज आपको चाहिए उतने पेज ले सकते हैं, उसकी साइज़ को भी कम कर सकते हैं। साथ ही उम्मीद करता हूं कि ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। यदि आपको कहीं पर कोई त्रुटि नज़र आती है तो आप कमेंट में ज़रूर करेक्शन करें और इसी प्रकार के इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने साथियों के साथ वीडियो को शेयर भी करें। Thanks for watching this video.